तो गाइज आज हम काफी दिन बाद अपनी मेन स्टोरी पर जम्प करते हैं आज की कहानी बहुत दिल्चस्प होने वाली है क्योंकि आज इसमें हम थैनोस का एक ऐसा राज जानने वाले हैं जिससे अब तक हर कोई अंजान था पिछले अपिसोड में हमने देखा था थार थैनोस के बारे में कुछ जानने के लिए टाइटन पर आता है जहां उसे थैनोस के कुछ लॉक्स मिलते हैं और थार की मुलाकात लेडी डेथ से भी होती है पर हमने थैनोस की एक ऐसी स्टोरी भी मिलती है जिसके बारे में सिर्फ टोनी स्टार्क ही जानता है और टोनी ने ये राज आस तक किसी को नहीं बताया है तो अब तक जिसने भी इस पूरी स्टोरी को नहीं देखा है मैं उससे यही कहना चाहूँगा कि वो इस कहानी को बहतर समझने के लिए इसके प्रेली से शुरुवात करें तो अब आगे तावर ओफ डेथ आज़ थैनोस के उसके लव डेथ ने याद किया है थैनोस डेथ से कहता है माई एबनी माई मिस्टरिस आप मुझे बताइए कि मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ जस पर डेथ का सेवक डेथ के तरफ से कहता है थैनोस तुमने अपनी जिन्दगी में डेथ और उनके सामराज के लिए कई बार अपनी सर्विसेस दी है और अब हमें तुम्हारी सर्विसेस की एक बार और जरूरत है महारानी को युनिवर्स में फैलते डेथ के इस इंबैलेंस से डर है कि कहीं ये उनके लिए कोई खतरा तो नहीं है उन्हें तुम्हारे इस युनिवर्स टैलेंट की जरूरत है जिस पर डेथ खुद आगे आकर थैनोस से कहती है तुम्हारी टैलेंट और युनिवर्स प्रस्पेक्टिव की तभी डेथ थैनोस को कहीं और ले आती है तेनोस ने कहा ये तु मुझे कहा पर लेकर आई हो डेथ ने कहा यहां हम बात करेंगे प्यार के बारे में तेनोस ने कहा मैं तो सिर्फ तुम से प्यार करता हूँ डेथ ने कहा ये तो अब की बात है ना लेकिन आज आज कभी आज नहीं था है ना थेनोस, तभी थेनोस को एक जानी पहचानी आवाज आती है, उसके सामने सरेला थी, ये लड़की कौन है, वो तो हमें आगे चल कर ही पता चलेगा, थेनोस डेट से कहता है, तुम उसे यहां पर लेकर क्यों आई हो, डेट ने कहा, ये यहां पर हकीकत में नहीं है, ये बताओ थैनोस, ये मुझ से पहले तुम्हारे लिए क्या थी, ये तुम्हारे लिए क्या माईने रखती थी, धैनोस ने कहा, ये बात तुम बहुत अच्छे से जानती हो, जिस पर धैनोस मेडे पास जो कुई भी मरकार आता है, उसके सब सीक्रेट्स मेरे पास होते ही हैं पर मैं तुम से मैं तुम से जानना चाहती हूँ थैनोस कि ये तुम्हारे लिए क्या माइने रखती थी जिस पर थैनोस लेडी डेथ को अपनी वो कहानी बताता है जो उसके सीने में ना जाने कबसे दबी हुई थी एक वक्त था जब टाइटन पर खुश हाली थी टाइटन संपन्य था पर वहाँ एक दिक्कत थी थैनोस की दिक्कत थैनोस को बच्पन में टाइटन के दौरा कोई खास प्यार नहीं मिला था उसके डिवियंट जीन की वज़े से लोग उससे डरते थे उससे कोई दोस्ती नहीं करता था यहां तक कि लोग उससे बात करने से भी हिचकी चाते थे लेकिन तब ही उसी यंग थैनोस के जीवन में वो आई इसके आने के बाद से थैनोस के सूखे पड़े जीवन में जैसे बहार आ गई हो उसने थैनोस को किसी डेविन्ट मॉस्टर के रूप में नहीं देखा नहीं थैनोस ने उसकी नजरों में कोई गहरा प्यार देखा बलकि थैनोस को उसके नजरों में को उम्मीद दिखाई दी ऐसा पहली बार हो रहा था कि किसी ने थैनोस के दिल में उम्मीद जगाई थी ये दोनों एक दूसरे के प्यार में एकदम डूब चुके थे उनका छुप छुप कर एक दूसरे से मिलना आम बात बन चुकी थी पर जहां प्यार होता है वहां उसके दुश्मन भी मौजूद होते ही हैं और ज़्यादा तरप्यार के दुश्मन खुद अपने ही होते हैं ऐसा ही थैनोस के साथ हुआ सेरेला के भाईयों को ये बिल्कुल पसंद नहीं था कि उनकी बहन थैनोस से प्यार करे वो थैनोस को सामने से तो नहीं मार सकते थे इसलिए उन्होंने एक योजना बनाई थैनोस एक्स्प्लोरर था उसे अपनी जिग्यासा को दूर करने के लिए अक्सर ही अपनी शिप से टाइटन से दूर जाना हुआ करता था इसलिए सेरेला के भाईयों ने थैनोस के शिप में चुके से एक्स्प्लोजन्स लगा दी उनका प्लैन सिंपल था जब थैनोस शिप से जाएगा तो एटमोस्फियर में ही थैनोस के शिप ब्लास्ट हो जाएगी और इस तरह से थैनोस मर जाएगा लेकिन इस बार थैनोस अकेला नहीं गया उसके साथ सरेला ने भी जाने की जित की जिसे थेनोस मना नहीं कर पाया थेनोस और सरेला बॉम से अंजान थे और जैसे ही वो टाइटन से कुछ दूर निकले कि बूम शिप ब्लास्ट हो जाती है और जब थेनोस जागा तो वो हिल भी नहीं पा रहा था क्योंकि थेनोस के neural function damage हो गए थे थेनोस की हालत अच्छी नहीं थी पर थेनोस के लिए राहत की बात एक थी कि सरेला को कुछ भी नहीं हुआ था सरेला ने थेनोस को life support देते हुए कहा कि मुझे तुमारी बात मान लेनी चाहिए थी थेनोस और मुझे घर पर ही रुख जाना चाहिए था लेकिन इस समय युनिवर्स मेंसे कोई जगह कोई चीज नहीं है जो मुझे तुमारी साइड में ना जाने से रोक सके क्योंकि इस समय मेरे पास युनिवर्स के सबसे rare चीज में से एक है एक उमीद है मैं तुम्हें बचा कर रहूंगी थेनोस मैंने डिस्ट्रस सिंगनल भेज दिया है थेनोस लेकिन मदद आने में अभी दो साइकल का वक्त है और यहां हवा सिर्फ एक साइकल की बची है एक साइकल दो लोगों के लिए और दो साइकल किसी एक के लिए यानि कि थेनोस और सरेला में से किसी एक को मरना होगा ताकि दूसरा बच सके थेनोस ने कहा सरेला नहीं तुम मेरे जैसे एक डेवियंट के लिए ऐसा ना करो तुम मुझे मिली, तुमने मुझे प्यार किया, मेरे लिए इतना ही काफी है, तुम मेरे लिए अपनी जान ना दो लेकिन सेरेला की आखों में आशू थे, वो अपना फैसला ले चुकी थी सेरेला ने कहा, मैंने कब कहा कि मैं ये सब तुम्हारी लिए कर रही हूँ मैं ये सब अपने प्यार के लिए कर रही हूँ, तुम्हें जीना होगा, माई लव, तुम्हें मेरे लिए जीना होगा इतना कहकर सेरेला अपने लाइफ सफॉर्स इस्टम बंद कर दे थी है ताकि धैनोस को दो साइकल के लिए बचाया जा सके थैनोस सरेला को रोकता रहा पर सरेला तब तक जा चुकी थी और ये था थैनोस की लाइफ के पहले प्यार कांत मैं कभी ये समझी नहीं पाया कि कोई कैसे कोई कैसे इतना प्यार कर सकता है इससे बड़े प्यार का स्थबूत और क्या ही हो सकता है डेथ ने कहा इसलिए मैं तुमको यहाँ पर लाई हूँ तुम्हें यह स्थमझाने को कि बैलेंस का यूनिवर्स में होना बहुत जरूरी है जब जंगल में लाइफ हट से जादा होने लगती है तब वो भी जंगल के लिए घातक होती है इसलिए लाइफ और डेथ का बैलनस होना बहुत जरूरी है सरेला इस बात को जान चुकी थी कि किसी एक को जीने के लिए एक को मरना होगा और उसने जो भी किया उस वक्त उसे बस एक एक अट आफ लव कहा जाएगा इस यूनिवर्स को सर्वाइब करने के लिए लाइफ और डेथ का बैलनस होना बहुत जरूरी है थैनोस और तुम जानते हो कि क्या जरूरी है थैनोस ने कहा मैं सब कुछ करूँगा अपनी डेथ के लिए लेडी डेथ ने कहा नहीं तुम जो भी करोगे वो लाइफ के लिए होगा पर जब ये दोनों एक दूसरे को किस कर रहे होते हैं तब ये थैनोस को किसी तीसरे की प्रिजन्स का ऐसास होता है जिस पर डेफ कहती है कि उसने सेकेंड के इस हिस्से को बिलियन्स टुकुडों में तोड़ दिया है ताकि वो और थैनोस यहां जो भी बात करें वो सब के लिए अंजान ही रहे और किसी को कुछ भी ख़बर ना चल पाए कि यहां पर क्या हुआ था इसके बाद लेरी डेफ ने थैनोस को अपना सेवक बना लिया लेकिन थैनोस का श्रक गलत नहीं था वहाँ एक तीसरा श्रक्ष मौजूद थी सेरेला की सोल वहाँ अभी भी मौजूद थी जो कि थैनोस को लेरी डेफ के जहांसे में आने से रोकना चाहती थी वो थैनोस को एक मौंस्टर बनने से रोकना चाहती थी थार को थैनोस के इस कहानी के बारे में पता चल गया था थार ने अपने रेवन्स को चुप करने को कहा क्योंकि आगे की कहानी थार को पता थी कि डेथ का सेवग बनने के बाद थैनों उसने सिर्फ हर जगा कैयोस ही फैलाया फिर तभी थौर को वहाँ पर एक रैक मिलती है जिसमें ब्लैक स्टोन के बारे में फाइल थी लेकिन वो फाइल गायब थी लेकिन थौर के लिए हैरानी की बात कुछ और ही थी वहाँ एक और फाइल थी जो कि थौर के गरेंट फादर बोर बुरी सन के बारे में थी यूगिन ने कहा यहां तुम आये तो थे अपने जवाब को पाने के लिए लेकिन तुम्हारे सामने तो और भी सवाल आ चुके है थौर ने ओर्डन से पूचा कि बोर की फाइल यहां पर क्या कर रही है जिस पर ओर्डन ने कहा कि उसे अपने पिता के बारे में ऐसा कुछ भी नहीं पता क्योंकि बोर के बहुत से सीक्रेट्स थे जो कि उनके साथ ही दफन हो गए यानि कि कुछ तो था जो कि एसगार्ड के पुराने राजा से जुड़ा हुआ था थौर वहाँ सतने सवालों के साथ जानने लगता है थौर उस गुफा से बाहर आता है तो लेडी देथ जो कि वहाँ अभी भी मौझूद थी वो थौर से कहती है कि क्या थौर को उसके सवालों के जवाब मिले जिस पर थौर ने कहा कि थौर के आने से पहले यहाँ कौन आया था जिस पर डेथ ने कहा हाँ यहाँ एक श्रक्स तो आया था जिसको उस नमे के अंत में जरूर निप्टेगी वो श्रक्स जो भी था उसके हाथ में एक गलेव था थोर समझ चुका था कि उसके आने से पहले यहां आने वाला श्रक्स कॉर्वस गलेव था जो कि थैनोस के ब्लैक ओर्डर का मेंबर है थोर वहां से जाने लगता है तो डेथ थोर को रुकने के लिए कहती है वो कहती है मैं जानती हूँ ओडिंसन मैं तुम्हारे अंदर के डर को महसूस कर सकती हूँ तुम चाहो तो मुझे कमपनी दे सकते हो जिस पर थौर ने वहां से जाते हुए कहा कि वो यहां नहीं रुख सकता क्योंकि यहां डेथ के अलावा कुछ भी नहीं है पर गाइस कुछ अभी बहुत आगे जाएगी क्योंकि भले ही थैनोस अभी टाइम एक्जिस्ट नहीं करता है लेकिन ब्लैक विंटर को दिखाया गया विजन थौर को यह महसूस करवाता है कि आज नहीं तो कल थैनोस टाइम में बाफिस जरूर आएगा आप सब में से कई लोग यह नहीं ज पर दूँगा तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इससे लाइक कर देना चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना अब मैं चलता हूँ आप मेरी बाकी के वीडियोस इंजुआए करें और खुश रहें